हे एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से मेरी एक और नई वीडियो में। तो आज मैं आपके साथ होली स्पेशल मीठे मीठे शक्कर पारे की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो भाई, चाहे होली का त्यौहार हो या फिर दिवाली का या फिर कोई फंक्शन पार्टी, मीठा बनाना तो हमारे लिए बनता है। तो आपके घरों में क्या क्या बनाया जाता है वो मुझे ज़रूर बताएं। हमारे यहाँ तो मीठी मीठी रेवड़ी, मीठे मीठे शक्कर पारे और गुंजिया बनाई जाती है, मीठी नमकीन बनाई जाती है, खट्टी नमकीन बनाई जाती है, काफ़ी सारी रेसिपी हमारे घरों में बनाई जाती है। तो आज मैं आपके साथ ये मीठे शक्कर पारे की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और यदि आपको मेरी और भी रेसिपी चाहिए तो वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। एक एक करके मैं आपके सामने सारी वीडियो लेके आती रहूँगी। यदि आपको मेरी वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और आपकी Apni Rasoi रसोई को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलो रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। कि बहुत ही tasty, super easy, super delicious मैदा के मीठे मीठे शक्करपारे बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे दो कप मैदा। यदि आपके पास मैदा नहीं है तो आप इस इनको आटे से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैदा में हम डालेंगे अजवाइन। अजवाइन डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत ही बढ़िया रहती है और बहुत ही अच्छा इससे टेस्ट आता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डाल देंगे नमक। मैदा हमने 400 ग्राम ली है तो आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे घी मोयन के लिए। अब हम इसको अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और घी को हमें एकदम बिल्कुल बढ़िया से मसल के अच्छे से मिलाना है। अब हम इसका एक लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। यदि इसका लड्डू अच्छे से बन रहा है तो आप देख सकते हैं मोयन एकदम बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए और इसका एक बढ़िया सा डो लगा करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा डो एकदम बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे रेस्ट के लिए, जिससे कि मैदा बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी और थोड़ी फूल जाएगी। तो आप देख सकते हैं 10 मिनट के बाद हमारी मैदा अच्छे से फूल गई है और थोड़ी सॉफ्ट हो गई है। थोड़ा सा हाथ से ठीक करते हुए हम इसमें से एक बड़ी सी लोई तोड़ लेंगे और इससे दोनों हाथों से इसको थोड़ा सा गोल गोल शेप दे देंगे रोटी की तरह। जिस तरीके से हम रोटी बनाने बनाते हैं, बस एक चकला ले लेंगे और उसको बेलन से रोटी की तरह ही गोल गोल बेल लेंगे। आप चाहो तो कोई और भी शेप इसको दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने रोटी की तरह बिल्कुल गोल गोल इसको बेल लिया है। आप चाहो तो कोई और भी शेप दे के और इसको बेल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर रोटी की तरह ही इसको बेला है, जैसे हम रोटी बेलते हैं सेम बिल्कुल वैसे ही। आपको इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है, ना ही ज़्यादा मोटा। आप मोटा तो कितना भी चलेगा लेकिन ज़्यादा मोटा भी नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसको बेल के और तैयार कर लिया है। अब हम चाकू से इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आप अपने मनचाहे आकार में इसकी कटिंग कर सकते हैं। आप चाहो तो इसको डायमंड शेप दे सकते हैं या फिर स्क्वायर, कोई भी शेप आप इसको दे सकते हैं। यहाँ पर मैंने डायमंड शेप में इसकी सारी कटिंग कर ली है। अच्छे से कटिंग करके और हम इसको एक पलटे से एक थाली में निकाल लेंगे। बिल्कुल बहुत ही आसान तरीका है, आप इसे एक बार ज़रूर फॉलो कीजिए।
बहुत ही बढ़िया तरीके से मैंने एक दूसरी लोई को भी अच्छे से रोटी की तरह बेल लिया है। अब हम इसको भी अच्छे से चाकू से कटिंग कर लेंगे डायमंड शेप में। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी हमारी कटिंग हो गई है और सारी लोइयों को मैंने ऐसे ही बना करके और अच्छे से तैयार कर लिया है। अब मैं सारी मैदा के इसी तरीके से डायमंड शेप में शक्कर पारे बना करके तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे शक्कर पारों को मैंने इसी तरीके से बना करके तैयार कर लिया है। आप चाहो तो इनको तोड़ भी सकते हैं, आप चाहो तो इनको ऐसे भी छोड़ सकते हैं। तो मैंने सबको ऐसे ही छोड़ दिया था क्योंकि ये जब ये तेल में जाएंगे तो अच्छे से सारे अलग अलग हो जाएंगे। तो यहाँ पर तेल मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल हमारा एकदम बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। गरम गरम तेल में हमें इनको डालना है और बहुत ही बढ़िया से गैस को फुल आंच पर रखना है और अच्छे से इनको सेकना है। एक बार गैस को आपको फुल आंच पे रख के और फिर चाहो तो आप बाद में कम कर सकते हैं। तो अच्छे से हमें इनको उलटते पलटते बढ़िया से सेकना है। दो से तीन मिनट लग जाएंगे इनको सेकने में। जब ये अच्छे से सिक जाते हैं सारे शक्कर पारे तो तेल में ऊपर तैरने लग जाते हैं। जब ये अच्छे से ऊपर तैरने लग जाए लगने लग जाए और अच्छा सा इनका कलर आ जाए तो आप इनको एक छलनी लेके और निकाल लीजिए। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे सारे शक्कर पारे सिक्के रेडी हैं। तो मैंने इनको एक छलनी लेके और अच्छे से छलनी में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी करारे हमारे सारे शक्कर पारे सिक्के तैयार हैं। तो एक बैच मैंने बढ़िया से अच्छे से सेक लिया है और इसको एक छलनी में निकाल के और एक थाली में निकाल लिया है। और आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त हमारा शक्कर पारे सारे सिक्के रेडी हैं। सेकंड बैच भी मैंने अच्छे से डाल दिया था और इनको भी हम एकदम बिल्कुल बहुत ही बढ़िया सा कलर आने तक और एकदम बिल्कुल क्रिस्पी हो जाने तक अच्छे से तेल में सेकेंगे। तो आप देख सकते हैं सेकंड बैच भी हमारा बहुत ही बढ़िया से सिक्के रेडी है। तो इस वाले बैच को भी हम अच्छे से छलनी में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं मिनटों में हमारा काम आसान हो गया और बहुत ही जल्दी ये शक्कर पारे बन के रेडी हो गए हैं। तो सेकंड बैच भी मैंने अच्छे से छलनी में निकाल लिया है। तो अब हम इनको भी पहले की तरह उसी थाली में निकाल लेते हैं। तो इसी तरह मैंने सारे शक्कर पारों को सेक के और अच्छे से तैयार कर लिया था। और आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी करारे हमारे शक्कर पारे बन के रेडी हैं। आप चाहो तो इनको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन आज हम इनको मीठे बनाने वाले हैं तो आज हम इनको गुड़ की चाशनी लेके बनाएंगे। तो सारे शक्कर पारों को सेक के इसी तरह रेडी कर लूँगी। इसी गैस पे मैंने रख दिया दूसरी कढ़ाई बड़ी सी और इसमें हम डालेंगे एक कप गुड़। एक कप हम, दो कप हमने मैदा ली थी तो इसके लिए हम एक कप ले लेंगे गुड़। दो कप के लिए एक कप काफ़ी होता है, आप चाहो तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना मीठा खाते हैं। तो एक कप गुड़ डाला है, उसके लिए मैंने थोड़ा सा आधा कप इसमें डाल दिया है पानी। बढ़िया से हम इसको पिघला लेंगे। चाशनी वगैरह हमें इसकी कुछ भी नहीं बनानी, एकदम बिल्कुल गुड़ थोड़ा सा चिपचिपा हो जाए और पानी गुड़ दोनों आपस में मिक्स हो जाए तो अच्छे से इसमें एक उबाल सा आ गया है। बस इतना ही हमें गुड़ को ज़्यादा पतला या फिर ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, इतना ही हमें करना है, इससे ज़्यादा हमें इसको ओवर कुक नहीं करना, वरना तो हमारा गुड़ है इसकी एकदम बिल्कुल टाइट सी चाशनी बन जाती है और बिल्कुल भी हमारे शक्कर पारे अच्छे नहीं बनते। बस हमें इतना ही गुड़ को पिघलाना है, इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना।
अब हम इसमें डालेंगे हमारे शक्कर पारे जो हमने तेल में सेक के रखे थे। अच्छे से सारे शक्कर पारों को हमें गर्मा गर्म चाशनी में डाल देना है और अच्छे से सारी शक्कर पारों को बढ़िया से चाशनी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमें शक्कर पारों को गुड़ के पानी के साथ एकदम बिल्कुल अच्छे से मिलाना है और जब ये अच्छे से मिल जाते हैं तो हमें गैस को कर देना है बंद और इनको हमें पूरी रात के लिए ऐसे ही छोड़ देना है कढ़ाई में। आप चाहो तो इनको किसी दूसरे बर्तन में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन कढ़ाई भी अभी गर्म है और शक्कर पारे और चाशनी भी काफ़ी गर्म है। तो बस इसी स्टेज पर हमें इनको गैस को कर देना है बंद और इनको अच्छे से मिला के और ऐसे ही कवर करके और कढ़ाई को ऐसे ही छोड़ देना है पूरी रात के लिए, जिससे कि सारी शक्कर जो चाशनी हमारी एकदम बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी और एक एक हमारा शक्कर पारा है बहुत ही बढ़िया से निकल के तैयार होगा। तो हम इसे पूरी ओवरनाइट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं कवर करके, जिससे कि सुबह देखेंगे कि हमारे शक्कर पारे कितने अच्छे तरीके से तैयार हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगली सुबह मैंने सारे शक्कर पारों को एक अलग प्लेट में निकाल लिया था, क्योंकि कढ़ाई में मुझे सब्जी बनानी थी, इसलिए मैंने कढ़ाई को साफ़ करके और सारे शक्कर पारों को इस प्लेट में निकाल लिया। और आप देख सकते हैं फाइनली इसकी लुकिंग कितनी बढ़िया और ज़बरदस्त, एकदम बिल्कुल क्रिस्पी करारे हमारे सारे शक्कर पारे सिक्के रेडी थे। अच्छे से चाशनी इन्होंने ऑब्जर्व कर ली थी और आप देख सकते हैं फाइनली कितने अच्छे लग रहे हैं। और आप चाहो तो इनको कहीं भी सफ़र में जाते हैं तो आप साथ में लेकर रख के ले जा सकते हैं। आप चाहो तो इनका घर पर कभी आपका हल्का फुल्का मीठा खाने का मन करे तो भी आप इन्हें सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से हमारे सारे शक्कर पारों को मैंने इसी तरीके से बना करके तैयार कर लिया है। अब मैं एक शक्कर पारे को आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया क्रिस्पी करारे हमारे सारे शक्कर पारे बहुत ही बढ़िया से इजी तरीके से घर पर आसानी से मिनटों में बन के तैयार हो गए हैं। तो आप होली पर क्या क्या बनाने वाले हो वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। यदि आपको मेरी और भी रेसिपी चाहिए तो जल्दी जल्दी से मुझे कमेंट में बताएं कि आपको अगली रेसिपी में क्या चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे शक्कर पारों को मैंने इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लिया था। तो I hope video अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलूंगी आपके साथ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।